ओम नमाह सिवाय हर हर महादेप माता पार्वति की चैए प्यारे भक्तो आज आप सर्वन करेंगे सोमबार ब्रत कथा सास्त्रों में लिखा है कि जो इस्तिरी प्रूष सोमबार का विधिवत ब्रत करते हैं और ब्रत कथा सुनते हैं उनकी सभी इच्छाय पूरी होती है ये सर्वन करते हैं सोमबार ब्रत कथा एक नगर में भागवान सिव का एक भव्य मंदिर था जहां हर वर्ष दूर दूर से भक्तजन सिव जी के दर्शन के लिए आते रहते थे दूर दूर से कावरियों कावर लेकर भगवान सिव को जलाविशे करने आये हुए थे मंदिर का परिशन भक्तों के भीर से भारा हुआ था तभी अचानक आकास में बिजिलिया हुई और सोने का एक थाल उत्रा उसी की साथ एक भविश्य बानी हुई जो कोई भगवान संकर का सच्चा भक्त और प्रेमी होगा उसी को यह थाल मिलेगा मंदिर के परिशर में उपास्तित सभी लोगों ने यह भविश्य बानी सुनी धीरी धीरी सभी इकठे हो गए जो लोग मंदिर की वेवस्था देखते थे उन्हें तो पूरा विश्वास था कि यह थाल हमें मिलेगा इसलिए वे सबसे आगे जाकर खरे हो गए सबसे पहले एक पंडी जी आए और बोले देखिए मैं प्राति दिन महादेव का भिशेक करता हूं इसलिए थाल मुझे मिलना चाहिए इतना कहकर पंडी जी ने थाल उठाया जैसे ही पंडी जी ने थाल उठाया थाल पितल का हो गया जहा देकर पंडी जी बड़े लज्जित हुए उन्होंने थाल यथा अस्थान पर रखा और वहाँ से निकल गए इसी परकर वहाँ उपस्तित सभी पंडी तोनों खुद को आज माया लेकिन सायद उन्में से कोई भी सच्चा भक्त नहीं था उन्हें भी थाल यथा अस्थान पर रखकर चले जाना परा इसके बाद उस नगर के राजा का आदमन हुआ राजा साब आगे आए और बोले मैंने महादेब के मंदिर में बड़ी भारी दान दचिना दी है इसलिए यहाँ थाल मुझे मिलना चाहिए इतना कहकर राजा साब आगे बढ़े और थाल उठाया जैसे ही राजा ने थाल उठाया थाल तामबे का हो गया यहाँ देकर महाराज भी लज्जित हुए और थाल यथा अस्थान रखकर एक तरफ खरे हो गये इसके बाद इसी तरह एक से बढ़करेक दाने महात्मा और भक्त पधारे और थाल उठाया लेकिन किसी के हाथ में कुछ और किसी के हाथ में कुछ हो गया लेकिन सोने का नहीं रहा तब लोगों को पता चला कि हम मेंसे कोई भी महादेम का सच्चा भक्त नहीं है उसी समय एक किसान का आग्मन हुआ वो बेचारा महिनों बाद आज सोंबार के सुब अउसर पर सिप जी के दर्सन करने आया था गरीबी और ग्रष्टी का बोच तले दबा दिनरात खेतों में महनत मयदूरी करके अपना और अपने परिवार का गुजारा करता था अभी राष्टे में आही रहा था कि कोई भिखारी मिल गया और कुछ खाने को मांगने लगा इस किसान को दया आ गई अपने खाने के लिए जो खाना लाया था वो उसने उस भिखारी को दे दिया थाल के बाड़े में इसने भी सुना था, लेकिन इसने उस और कोई ध्यान नहीं दिया, सिधा मंदिर में गया, और महादेब का पूजन करके बाहर आ गया, परिक्रमा करने जाने को हुआ, तभी पीछे से एक ब्याक्तिक बोला भाई, तुम भी थाल को उठा कर देख लो, हो स मजग बना रहा है, किसान ने हस्ते हुए कहा, भाई, मैं तो कभी कोई पूजा पाठ भी नहीं करता, महीनों ने एकाद बार मंदिर आ जाता हूँ, मैं कोईला का एक सच्चा भक्त हूँ, वह अजनवी बोला, भाई, हम तो देख चुके हैं, हमारी भक्ति तो, दो कोड़ी की भी नहीं है, अब तुम भी अपना हाथ लगा कर देख लो, सोने का थाल मिले ना मिले, किन्तु पता चल जाएगा, कि तुम्हारी भक्ति में कितनी सच्चाई है, लोगों के बहुत आगरा करने पर, आखिर उस भोले भाले, किसान ने जाकर थाल उठा ही लिया, जैसे ही उसने थाल उठाया, लोगों के अस्चर्ज का थिकाना नहीं रहा, सोने का थाल रोशनी से चमचमाने लगा, यहाँ देख सब लोगों में खुशियों की लहर दोर गई, सब ही लोग उसके जैकारे लगाने लगे, और पूछने लगे की भाई, तुम ही सच्चे भक्त हो, अ उसकर्म का आरम भी दुख से होता है, और अंत भी दुखदायक होता है, आप सैक्रो मिल की यात्रा करके भी दूसरों का दिल दुखाते हैं, तो आपकी वहा तपस्या, साथना और महादेव का दर्शन धूल के बराबर है, प्रेम से बोलिए हर हर महादेव सोला सोंबर ब्रत का था, एक समेशिरी महादेव जी पारबती के साथ भ्रामन करते हुए, मृत्तू लोक में आमराबती नगरी में आये, वहां के राजा ने सिब मंदिर बनवाया था, जो कि अंत्यान भाबे अवं रमनिक था, मन को सांती पहुचाने वाला था, भ्रामन कर समय, सिब पारबती भी वहां ठार गए, पारबती जी ने कहा, हे नाथ, आओ, आज इसी आस्थान पर चौसर पासे खेले, खेल पारम हुआ, सिब जी कहने लगे, मैं जीतूंगा, इस परकार उनकी आपस में ब्रातालाप होने लगी, उस समय पुजारी जी पूजा करने आय पारबती जी ने पूछा, पुजारी जी बताईए, जीत किसकी होगे, पुजारी बोला, इस खेल में महादेब जी के समान कोई दुसरा परंगत नहीं हो सकता, इसलिए महादेब जी ही यह बाजी जीतेंगे, प्रंद हुआ उल्टा, जीत पारबती जी की हुई, अतहब, प पारबती जी ने पुजारी जी को कोड़ी होने का स्राब देतिया, कि तुने मिथ्य भासन किया, अपे तो पुजारी कोड़ी हो किया, सिप पारबती जी दोनों वापस चले गए, कुछ समय पस्चात अफसराय पुजा करने आई, अफसराओ ने पुजारी के उसके कोड़ी होने का कारण पूछा पुजारी ने सब बाते बता दी अपसराय कहने लगी पुजारी जी आप सोला सुमबार का ब्रत करें तो सिब जी परसन होकर आपका संकट दूर करेंगे पुजारी जी ने अपसराव से ब्रत की बीधी पूछी अब सरावने ब्रत करने और ब्रत के उध्यापन करने की संपुर्ण बीधी बता दी पुजारी ने बीधी पुर्वक स्रधा भाव से ब्रत पारम किया और ब्रत आंत में ब्रत का उध्यापन भी किया ब्रत के परभाव से पुजारी जी रोग मुक्त हो गए कुछ दिनों के बाद संकर भगवान पार्वती जी पुनह उस मांदिर में आए तो पुजारे जी को रोक मुक्त देखकर पार्वती जी ने पूछा मेरे दियोई स्राप से मुक्ती पाने का तुमने कौन सा उपाय किया पुजारे जी ने कहा है माता, अब सराव द्वारा बताये गए, सोला सुम्बार के ब्रत के करने से मेरा यह कष्ट दूर हुआ है, पार्वती जी ने भी सोला सुम्बार का ब्रत किया, जिससे उनसे रूठे हुए कार्दिके जी भी, अपना माता से परसन होकर आग्या कारी कि मेरा मन सदा आपके चर्णों में लगा रहता है। पार्वती जी ने कार्थिके को सोला सुम्बार के ब्रत का महात्मे तथा बीधी बताई, तब कार्थिके जी ने भी इस ब्रत को किया, तो उनका बिछला हुआ मित्रा मिल गया। अब मित्रा ने भी इस ब्रत को अपने विवा होने की इच्छा से किया। फल तहा, वहां विदेश गया, वहां के राजा की करने का सुयम्बर था। राजा ने प्रन किया था कि हाथिनी जीस व्याक्ति की गले में बर माला डाल देगी। उसी के साथ राज कुमारी का विव करूंगा। यहां ब्रामन मित्र भी सुयम्बर देखने की इच्छा से वहां एक और जाकर बैठ गया। हाथिनी ने इसी ब्रामन मित्र को माला पहनाई। तो राजा ने बड़ी धूम धाम से। अपनी राज कुमारी का विवा उसके साथ कर दिया। तत पस्चार दोनों पूर्बक रहने लगे। एक दिन राज का न्या ने पूछा हे ना आपने कौन सा पूर्णे किया। जिसे हाथनी ने आके गले में बरमाला पहनाई। ब्रामन पती ने कहा। मैंने कार्थि के जी द्वारा बताया नुसार सोला सुम्बार का ब्रत। पुर्ण विधी विध पूर्ण सहित स्रधा भक्ती से किया। जिसके फल के कारण मुझे तु महारे जैसे स्वभाग्य साली पतनी मिली। आब तो राज कन्या ने भी सत्य पूत्र प्राप्ति के लिए ब्रत किया। और सर्वगुन संपन पूत्र प्रत किया। बरे होकर पुत्र ने भी राज्य प्रात्य की कामना से सूला सुंभर का ब्रत किया। राजा के देवलोग होने पर इसी ब्रामन कुमार को राजगद्दी मिली। फिर भी वह इस ब्रत को करता रहा। एक दिन उसने अपनी पतनी से पूझा समागरी शिवालय ले चलने को कहा। प्रांतों उसने पूझा गिया तो आकास बानी हुई कि हे राजा तुम इस पत्नी को त्याग दो नहीं तो राजपाट से हाध होना पड़ेगा प्रभु की आग्या मानकर उसने अपनी पत्नी को महल से निकाल दिया तब उह अपने भाग्य को कोश्ती हुई एक बुढिया के पास गई और अपना दु उख्रा सुनाया तभी बुढिया को बताया मैं पूजन समागली राजा के कहे अनुसार सिवालाय में नहीं ले गई और राजा ने मुझे निकाल दिया बुढिया ने कहा तुझे मेरा काम करना परेगा उसने शिकार कर लिया तब बुढ़िया ने सूत की गठरी उसके सिर्प रखी और बाजार भही दिया राश्ते में आधी आई तो सिर्प रखी गठरी उर गई बुढ़िया ने डाट कर उसे भगा दिया अब रानी बुढ़िया की यहां से चलते चलते एक आस्रा में पहुंची गोसाई जी उसे देखत आते हुए बोले बेटी तु मेरे आस्रा में रहा किसी परकार की चिंता मत कर रानी आस्रा में रहने लगी प्रन्तु जिस बस्तू को वह हाथ लगाती वह बस्तू खराब हो जाती जहां देखकर गोसाई जी ने पूछा बेटी किस देव की अपरात से ऐसा होता है रानी ने बताया कि मैंने अपने पती की आज्या का उलंगन किया और सिवालय में पूजन के लिए नहीं गई इससे मुझे घोर कश्ट उठाने पर रहे हैं गोसाय जी ने सिवजी से उसके कुशल छेम के लिए प्राथना की और कहा बेटी तुम सोला सोमबार का ब्रत बीधी कर नुसर करो तब रानी ने बीधी पूरवक ब्रत पूर्न किया ब्रत के परभाव से राजा को रानी की याद आई और दूतों को उसकी खोज में भेजा आस्रम में रानी को देख दूतों ने राजा को बताया तब राजा ने वहां जाकर गोसाई जी से कहा महराज यहाँ मेरी पतनी है मैंने इसका पड़े दिया कर दिया था किर्पया इसे मेरे साथ जाने की आज्या दे सिप जी की किर्पा से प्राती बर्ष सोला सुंबार का बरत करते हुए बे आनन से रहने लगे और अंत में सिप लोग को प्राप्थ हुए प्रेम से बुली हर हर महादेव मता पारवती की जय ओम नमस्य जिवाद जहां बात उस समय की है जब समुद्र मन्थन से निकला अम्रित कलस देटे एक दूसरे के हाथों से छीन रहे थे इसी बीच एक मनोरम इस्तरी उनके बीच में चली आई सभी उस मनोरम इस्तरी की सोंदर्य को देख हटाट मोहित हो गए वे सभी आपस का जगरा भोलकर उन मनोरम इस्तरी के पास दौर कर गए देटों ने देवी से पूछा तुम कौन हो? कहां से आई हो? सुन्दरी तुम क्या करना चाहती हो? देवी को देखकर देट्यों के बीच खलबली मच गई देट्य कहने लगे आप तक देवता देट्य, सिद, गंधर्व, चारण और लोक पालों ने तुम्हे अस्पर्ष तक नहीं किया होगा अब सही बिधाताने तुम्हे संपुर्ण इंद्रियों अवं मन को त्रित करने के लिए भेजा होगा सुन्दरी तुम हमारा जगरा मिटा दो तुम नियाय अनुसार निश्पक्ष भाव से इस अम्रित को बाट दो जिस्चे हम लोगों में और अधिक जगरा ना हो बास्ताव में स्रीहरी विष्णू योगमाया सक्ती से युक थो मोहिनी अवतार धारन किये हुए देतो के पास कहते योगमाया सक्ती के परभाव से तीनों लोकों में ऐसा कोई भी नहीं है जिसे बस में नहीं किया जा सकता है यही योगमाया सक्ती आदी सक्ती है देतो की पराथना पर तीनों लोकों को मोहित करने में समर्थ मोहिनी देवी ने देत्यों को हस कर कहा, मैं माया हूँ, तथा आप महारिशी कश्यप के संतान है, मुझे न्याय का भार क्यूं दे रहे हैं, बुधिमान पुरुस को स्वेच्छा चारी इस्तिर्या पर कभी विश्वस नहीं करना चाहिए बोहिनी देवी की परिहास भड़ी बानी, देत्यों को और अधिक आश्वस्त कर गई, और उन्होंने आमरिश से भरा कलस उनके हाथों में दे दिया, बोहिनी देवी ने आमरिश का कलस अपने हाथ में ले, देत्यों से कहा, मैं जो भी करूं, फिर चाहे वो उचित हो, या अन बाट सकती हो उनकी मोहिक्त मीठी बात सुनकर सभी द्यत्य देवी मोहिनी की परष्टाव पर सहमत हो गए मोहिनी देवी ने अगले दिन अम्रित पान करने की सला दी मोहिनी देवी के आदे समसार अगले दिन समस्त द्यत्य अस्नान कर अम्रित पान करने हे दू पांती में बै मोहिनी देवी अम्रित के कलस हाथ में लेकर आई वे बड़ी ही सुन्दर सारी पहनी हुई थी आखे नसीली हो रही थी कलस के समान अस्तन तथा गज सावक के सुड के समान जंगाये थी देवी के सुअन नूपूर अपनी जंकार से सभी को मोहित कर रही थी सुन्दर कानों में कुंडल थे तथा उनकी नासिका का पोल तथा मुखा रबिंद्र बहुत ही मनोरम थे बात में भगवान के इस मोहिनी आवतार ने देवों को अमरित पान करवाया और देत्ते के साथ चाल किया उधर जब भगवान सीब ने सुना कि सिरी हरी ने देत्तों को मोहित कर देवताव को अमरित पिलाने के लिए इस्तिरी रुप धारन किया वे उस अस्थान पर गए जहां भगवान सिरीहरी निवास करते थे वहां जाकर सिपजी ने भगवान सिरीहरी की इस्तूती बंदना की सिरीहरी इने सिपजी को देत्यो को मोहित करने वाले मोहिनी रुप दिखाया एका एक सिपजी एक रंग बिरंगे फूलों से भड़े पूरे उपवन में पहांच गये वहां उन्होंने बड़ी ही सुन्दर परिधान पहने हुए कमर में कमर धनी पहने एक सुन्दर इस्तिरी को कीरा करते हुए देखा उन्देवी ने लज्जा भाव से मुस्कुरा कर तीरची नजर से सिपजी की ओर देखा बस फिर क्या था काम देव को भश्म करने बाले भगवन संकर का मन उनके हाथ से निकल गया बे मोहिनी देवी को निहारने लगे उनकी चितवन के रस में डूप सिपजी इतने भावातूर होके कि उन्हें अपने आपकी भी सुध ना रही जहां भगवान संकर की मोहिनी देवी पर आखे लग जाती थी लगी ही रहती थी तथा उनका मन वही रमन करने लगता था बे मोहिनी देवी के अंतियंत आक्रिष्ट हो गये उन्हें मोहिनी भी अपने प्रती आसक्त जान परती थी उनके हाव भाव के सिपजी का बीबेक सुन्ने हो गया था तथा वे कामातूर हो गये थे अपने बैरी काम देव से मानो परास्थ होकर महादेव जी विष्णु के मया मय मोहिनी रूप को जान कर भी पीछे पीछे दोर ने लगे पारवती जी का ख्याल त्याकर संकर मोहिनी की पीछे लगे उन्होंने उन्मत होकर मोहिनी की केस पकर लिये मोहिनी अपने केसों को छुरवा कर फिर वहां से चल दी संकर फिर उसके पीछे पीछे दोर ने लगे उस समय प्रित्वी पर जहां जहां भगवान संकर का बिड्रे गिरा वहां वहां सीब लिंगों का चेत्र एबंग स्वर्न की खाने हो गई ततपस्चात यह माया है ऐसा जानकर भगवान संकर अपने स्वरुप में इस्तित हुए प्रेम से बोलिये विश्नु भगवान की चैए उमापति संकर भगवान की चैए किसी नगर में एक धनी व्यापारी रहता था दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था नगर के सभी लोग उस व्यापारी का सम्मान करते थे इतना सब कुछ संपन होने के बाद भी वहाँ व्यापारी बहुत दुखी था क्यूंकि उसका कोई पूत्र नहीं था जिस कारण अपने अम्रित्तू के पश्चाद व्यापार के उत्रा धिकारी की चीनता उसे हमेशा सताधी रहती थी उत्रा प्राप्ति की इच्छा से व्यापारी प्रातिक सोम बार भागवान सीब का ब्रत पूजा किया करता था और साम के समय सीब मंदीर में जाकर सीब जी के सामने खी का दिपक जलाया करता था उसकी भक्ती देखकर मा पारबती परसन हो कई और भगवान सीब से उस व्यापारी की मोनुकामना पुर्ण करने का निवेदन किया भगवान सी बोले इस संसार में सब को उसके कर्म के अनुसर फल की प्राप्ती होती है जो प्रानी जैसा कर्म करते है उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है सिपजी दुआरा संझाने की बावजुद मापार्वती नहीं मानी और उस व्यापाली की मनुकामना पूर्ती है तू वे सिपजी से बार बार अनुरोद करती रही अंत तह माता के आगरा को देखकर भगवान भोले नात को उस व्यापाली को पुत्र प्राप्ती का बर्दान देना परा बर्दान देने के पश्चात भुले नात मापार्वती से बोले आपके आगरा पर मैंने पुत्र प्राप्ती का बर्दान तो दे दिया प्रन्तु इसका यह पुत्र 16 वर्ष से अधिक समय तक जीवित नहीं रहेगा उसी रात भगवान सीप उस व्यापाली के सप नमें आये और उसे पुत्र प्राप्ती का बर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की भी बात बताई भगवान के बर्दान से व्यापाली को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपायू की चिंता ने उस खुशी को नैश्ट कर दिया व्यापारी पहले की तरह सोंबार के दिन भगवान सेप का बिदिवत ब्रत करता रहा कुछ महीनों की बाद उसके घर एक अतिय सुन्दर बालक ने जन मिलिया और घर में खुशिया ही खुशिया भर गई बहुत धूम धाम से पुत्र जन्म का समारो मनाया गया परन्तु व्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुशी नहीं हुई यूँकि उसे पुत्र की अलपे आयू के रहस्य का पता था जब पुत्र बारा वर्ष का हुआ तो आपारी न उसे उसके मामा के साथ पढ़ने के लिए बनारशी भें दिया लड़का अपने मामा के साथ सिच्चा प्रापते हेतू चल दिया राष्टे में जहां भी मामा भांजे विश्राम खेतू रुपते नहीं यक करते और ब्रामन को भोजन कराते लंबी यात्रा के बाद मामा भांजे एक नगर में पहुँचे उस दिन नगर के राजा की करने का विवाह था जिस कारण पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आख से काने होने की कारण बहुत चिंतित था उसे भै था कि इस बात का पता चलने पर कहीं राजा बिवाह से इंकार ना कर दे इससे उसकी बदनामी भी होगी जब बर के पिता ने व्यापारी के पुत्र को देखा तो उसके मस्तिस्क में एक विचार आया उसने सोचा क्यों ना इस लरके को दुलहा बना कर राज कुमारी से विवाह करा दू विवाह के बाद इसको धन दे कर विदा कर दूँगा और राज कुमारी को अपने नगर ले जाओंगा बर के पिता ने लरके के मामा से इस सम्मध में बात की मामा ने धन मिलने की लालच में वर के पिता की वाद को स्विकार कर ले लरके को दुलहे का बस्त्र पहना कर राज कुमारी से विवाह कर दिया गया राजा ने बहुत सारा धन दे कर राज कुमारी को विदा किया तादी के बाग लड़का जब राजकुमारी के साथ लोट रहा था तो वहाँ सैच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी के ओढ़ने पर लिख दिया राजकुमारी तुम्हारा विबाह मेरे साथ हुआ था मैं तो बानारसी पढ़ने के लिए चा रहा हूँ और अब तुम्हें जिस नव उबक की पतनी बनना पड़ेगा वह काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओड़नी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने काने लर्की के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा को जब ये सब बाती पता लगी तो उसने राजकुमारी को महल में ही रख लिया उदर लर्का अपनी मामा के साथ बनारेशी पहुँच गया और गुरुपुल में पढ़ना सुरू कर दिया जब उसकी आयू सोला वर्ष की हुई तो उसने यक किया यक की समाप्ति पर ब्रामनों को भोजन करवाया और खुब अन्य बस्त्रत दान की रात को वह अपने सायन कक्ष में सो गया सीब के बरदान के अनुसार सायन अवस्था में ही उसके प्रान पेकरू उड़ गय सुर्योदय पर मामा मृत भांजे को देखकर रोनी पिटने लगा आसपास के लोग भी एकत्र होकर दुख परकट करने लगे लरके के मामा की रोनी बिलाब करने के स्वर समीब से गुजरत हुए भगवान सीब और माता पार्वती ने भी सुनी माता पार्वती ने भगवान से कहा प्रानात मुझे इसके रोने का स्वर सहां नहीं हो रहे आप इस व्याक्ति की कеш्ट को अवस्य दूर करे भगवान सिब ने माता पार्वती के साथ अद्रिस्य रूप में समीब जाकर देखा तो भुलेनाथ माता पार्वती से बोले यहां तो उसी व्यापारी का पुत्र है जिसे मैंने 16 वर्ष की आयू का वर्दान दिया था इसकी आयू पूरी हो गई है मा पार्वती ने फिर भगवान सीव से निवेदन कर उस बालक को जीवान देने का आगरह किया माता पार्वती के आगरह पर भगवान सीव ने उस लर्के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछ ही पल में वह जीवित होकर उठ वैठा सिक्छा समाप्त करके लर्का मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां उसका विवा हुआ था उस नगर में भी यक का आयोजन किया समीप से गुजरत हुए नगर के राजा ने यक का आयोजन देखा और उसने तुरंथी लर्के और उसके मामा को पहचान लिया यक के समाप्त होने पर राजा मामा और लर्के को माहल में ले गिया और कुछ दिन उन्हें माहल में रखकर बहुत सा धन बस्तरादी देकर राजकुमारी के साथ विदा कर दिया इधर भूखे प्यासे रहकर व्यापारी और उसकी पतनी बेटे की परदिक्षा कर रहे थे उन्होंने परतिग्या कर रखी थी कि यादी उन्हें अपने बेटे की मृत्तु का सामाचार मिला तो दोनों अपने प्रान त्याग देंगे प्रान्तु जैसे ही उसने बेटे के जीवित वापस लोटने का सामाचार सुना तो वहाँ बहुत परसन हुआ वह अपनी पतनी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा अपने बेटे के विबाह का सामाचार सुनकर पुत्र बधू राजकुमारी को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा उसी रात भगवान सीव ने व्यापारी को सपने में आकर कहा हे स्रेष्ठी मैंने तेरे सुमबार ब्रत करने और ब्रत कथा सुनने से परसन होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है पुत्र की लंबी आयू जानकर व्यापारी बहुत परसन हुआ सीव भक्त होने तथा सुमबार का व्रत करने से व्यापारी की सभी मनुकामनाय पुर्ण हुई इसी परकार जो भात सोंबार का बीधिवत ब्रत करते हैं और ब्रत कथा सुनते हैं उनकी सभी चय पूरी होती है उमसे पुली उमापति संगर भगवान की जय